जो लोग कभी कभी शराब पीते हैं उनका मानना है कि इससे सेहत को फाइदा मिलता है वही कई लोगों को तो बस शराब पीने का बहाना चाहिए होता है वैलग भग रोज ही इसका सेवन करते हैं कुछ ज्यादा पीते हैं तो कुछ लोग कम लेकिन क्या आप जानते हैं कि लिमिट में शराब पीने से आपके दिल की सेहत अच्छी हो सकती है हाला कि इसका ये मतलब नहीं कि आप आज से ही शराब पीना शुरू कर दें ये जानकारी केवल उन लोगों के लिए है जो रोज ही शराब पीते हैं असल में डॉक्टर्स का कहना है कि रोजाना पीने वाले अगर एक तेह लिमिट में शराब का सेवन करते हैं तो उनको हार्ट की बिमारियों का खत्रा कम होता है साथ ही बैट कोलेस्टरॉल का लेवल भी कंट्रोल में रहता है हाला कि हर व्यक्ति के साथ ऐसा हो ये जरूरी नहीं है महलाओं के लिए प्रति दिन एक ड्रिंक और पुर्शों के लिए दो ड्रिंक का सेवन काफी फाइदे मंद होता है अगर शराब का सेवन इस मातरा में किया जाए तो ये हार्ट की हेल्थ के लिए काफी फाइदे मंद होता है इस से शरीर में गुड कॉलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ता है और हार्ट की बीमारियों का खत्रा भी कम होता है हाला कि इसका मतलब ये नहीं है कि जो लोग शराब का सेवन नहीं करते हैं वो भी से शुरू कर दें साथ ही ऐसा भी नहीं है कि रोजाना इतनी शराब पीनी ही है शराब के मामले में हर व्यक्ति की शारेरिक प्रतिक्रिया और शरीर पर होने वाला असर कारकों पर मिरभर करता है शराब से जुड़े जोखिमों और फायदों के मामले में इंसान का खानपान व्यायाम और धूमरपान की आदत भी बढ़ती भी बड़ा फैक्टर है यानि जो व्यक्ति व्यायाम करता है लाइफस्चाइल अच्छी है और खानपान भेतर है दूमरपान नहीं करता है तो उसके शरीर में सीमित मातरा में शराब का सेवन उतना गंभीर असर नहीं करती है जैसा एक सामान व्यक्ति को करती है शराब का अत्यदिक मातरा में सेवन काफी खतरनाक हो सकता है इससे बीपी बढ़ता है और हार्ट बीट भी अन्यमित होती है साथी स्ट्रोक आने का भी खतरा रहता है शराब लिवर को खराब भी कर सकती है और इससे पाचन संबंदी वि उनको किसी भी तरह से शराब के सेवन से बचना चाहिए इस मामले में आपने डॉक्टर से सला लेना भी जरूरी है शराब का हर दिन जियादा मात्रा में सेवन कैंसर के खत्रे को बढ़ाता है और वेंटल हेल्पी खराब कर देता है